जी हाँ दोस्तों, bihar board की तरफ से बहुत ही बड़ी खबर निकल के आ रहा है कि वैसे स्टूडेंट जो बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं कि सर हम 2021 में फाइनल बोर्ड एग्जाम दे देंगे, लेकिन दोस्तों घबराने की कोई बात नहीं। यहाँ पे बहुत बड़ा विकल्प खड़ा हो चुका है कि अगर आप सेंटअप परीक्षा पास नहीं करते हैं तो आपको एडमिट कार्ड नहीं मिलेगा, इसलिए आपको सेंटअप परीक्षा पास करना अनिवार्य है। और साथ ही साथ आप सभी के राय और मन का बात जानना चाहते हैं, चाहे वो टेंथ क्लास का हो अथवा ट्वेल्थ क्लास का हो, सभी स्टूडेंट से हम यह जानना चाहते हैं कि कितने ऐसे स्टूडेंट हैं जो चाहते हैं कि अभी से क्लास करें, टेंथ का हो अथवा ट्वेल्थ का हो। हम क्योंकि न्यू बैच स्टार्ट करने वाले हैं इंटर का और टेंथ का, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि सर आप क्लास टेंथ और ट्वेल्थ का क्लास चालू कर दीजिए, जिससे आप सभी का सेंटअप परीक्षा भी क्लियर हो सके और फाइनल बोर्ड में आप अच्छे नंबर से पास भी कर सके। तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो आइए दोस्तों सेंटअप परीक्षा के बारे में पूरी जानकारी लेते हैं, लेकिन इससे पहले आप सभी को बता दें कि इस चैनल पर पहली बार जुड़े तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। तो आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, लेकिन वीडियो को अब तक लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दें। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे देख रहे हैं bihar board sentup पास करने के बाद जारी होगा विद्यार्थियों का परीक्षा का एडमिट कार्ड। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता दें कि जिन भी स्टूडेंट को matric का फॉर्म भरा जा चुका है वो स्टूडेंट आप एडमिट कार्ड के लिए अगर चाहते हैं कि मेरा एडमिट कार्ड मिल जाए तो उससे पहले आपको सेंटअप परीक्षा देना होगा, तभी जाकर के आपको एडमिट कार्ड जारी कर दिया जाएगा। Matric और इंटर का परीक्षा फॉर्म भरने के बाद सेंटअप टेस्ट पास करना जरूरी, यानी कि दोस्तों ये सेंटअप टेस्ट पास करना ही अनिवार्य कर दिया गया है। दोस्तों बहुत ही इन्फॉर्मेशन है निकल के आ रहा है bihar board की तरफ से। बताया जा रहा है matric और इंटर की परी-, वार्षिक परीक्षा 2021 में शामिल होने वाले छात्र छात्राओं को फॉर्म भरने के बाद सेंटअप परीक्षा पास करना अनिवार्य होगा। सेंटअप परीक्षा पास करने के बाद ही उनको एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, जो भी फॉर्म भर रहे हैं 2021 का, जो चाहते हैं कि हम 2021 में बोर्ड एग्जाम यानी कि फाइनल एग्जाम दे रहे हैं, तो उनके लिए तो फॉर्म, फॉर्म आप भर ही रहे हैं, लेकिन उससे पहले आपको सेंटअप परीक्षा का टेस्ट देना होगा और पास करना अनिवार्य होगा, अन्यथा नहीं। यानी कि सेंटअप टेस्ट में अगर आप पास करते हैं तो आपको एडमिट कार्ड मिलेगा, अगर आप फेल करते हैं तो आपको एडमिट कार्ड नहीं दिया जाएगा। बोर्ड ने कहा है कि स्कूल कॉलेज सेंटअप परीक्षा में पास हुआ फेल छात्राओं की सूची अलग अलग भेजेंगे, उसी आधार पर एडमिट कार्ड जारी होगा। जो छात्र सेंटअप परीक्षा में फेल हो जाएंगे उन्हें स्कूल में परीक्षा फॉर्म राशि वापस करने के लिए आवेदन देना होगा, इसके बाद उनकी राशि वापस कर दी जाएगी। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही बड़ा झटका लग गया वैसे स्टूडेंट जो लगातार पढ़ाई पे ध्यान नहीं दे रहे हैं, अगर कोई कारणवश फेल कर दिया गया है तो पक्का है कि आपको एडमिट कार्ड नहीं दिया जाएगा, आपको 2021 में आपको नहीं मिलेगा परीक्षा देने का मौका। तो दोस्तों आप सभी को बता दें कि अगर आप चाहते हैं कि एक साल बर्बाद ना हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि जितने सारे स्टूडेंट 2021 का फाइनल एग्जाम देना चाहते हैं, आप हमें कमेंट बॉक्स में बता दें कि सर आप क्लास चालू कर दीजिए, हमें अभी से पढ़ाई करना है। जी हाँ दोस्तों, और बता दें बोर्ड ने कहा है कि इंटर परीक्षा 2019 और 2020 में वैसे सफल छात्र जो किसी एक अनुत्तीर्ण विषय में अथवा वैसे किसी एक विषय जो उन्होंने पहले नहीं लिया हो उनकी परीक्षा दे सकते हैं। अगर वे इंटर परीक्षा 2021 में क्वालिफाइंग परीक्षा के रूप में शामिल होना चाहते हैं तो उनका भी शिक्षण संस्थान के प्रधान द्वारा ऑनलाइन परीक्षा आवेदन भरा जाएगा और परीक्षा शुल्क जमा किया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता दें कि जिन भी स्टूडेंट को एक सब्जेक्ट अथवा दो सब्जेक्ट में क्रॉस लगा है, अगर आपको ग्रेस मार्क्स में भी पास नहीं किया गया है तो वो फॉर्म भर सकते हैं एक सब्जेक्ट अथवा दो सब्जेक्ट में, और उनका जो आवेदन शुल्क लगेगा वो भी जमा कर लिया जाएगा। इस कोटि के परीक्षार्थियों को प्रायोगिक विषयों की परीक्षा में शामिल होना अनिवार्य है, यानी कि आपका प्रैक्टिकल भी देना जरूरी है। यहाँ बोर्ड ने लगातार अपना जो रूल रेगुलेशन है दोस्तों हमेशा चेंज करते आ रहा है, इसलिए बोर्ड की तरफ से जो जो इन्फॉर्मेशन आ रहा है दोस्तों हम पल पल का अपडेट हम आपके पास पहुँचाते आ रहे हैं और चाहते हैं कि अभी से पढ़ाई में जुट जाए। और आप, आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं matric का स्टूडेंट हो अथवा ट्वेल्थ का स्टूडेंट हो, कितने ऐसे स्टूडेंट हो जो चाहते हैं कि अभी से पढ़ाई स्टार्ट कर दे ताकि हम आप सभी के बीच क्लास चालू कर दे, ट्वेल्थ क्लास का हो अथवा टेंथ क्लास का हो, कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। और बताया गया है बोर्ड की तरफ से दोस्तों फेल छात्रों का रजिस्ट्रेशन रहेगा मान्य, यानी कि दोस्तों जो भी फेल स्टूडेंट है उनका रजिस्ट्रेशन मान्य रहेगा। वहीं वर्ष दो हज़ार उन्नीस और दो हज़ार बीस में फेल छात्रों का रजिस्ट्रेशन नंबर 2021 के लिए भी मान्य रहेगा। वर्ष 2019 और 2020 में फेल छात्रों का परीक्षा फॉर्म विद्यालय प्रधान भरेंगे, यानी कि दोस्तों आपका जो हेड प्रिंसिपल है वही भरेंगे। परीक्षा शुल्क जमा करना होगा। फॉर्म भरने के दौरान एक्स स्टूडेंट का ऑप्शन देना होगा। पूर्व का रोल नंबर और रोल कोड भरना होगा। इस कोटि में शामिल छात्रों को सभी विषयों की परीक्षा देनी होगी। कंपार्टमेंट वाले छात्र भी matric और इंटर वार्षिक परीक्षा 2021 के लिए आवेदन कर सकेंगे। जी हाँ दोस्तों, जो स्टूडेंट अभी तक इंतजार कर रहे हैं सर कंपार्टमेंट फॉर्म भरना है, तो वो इंतजार की घड़ी खत्म हो चुकी है। अब आपको डायरेक्टली 2021 का फाइनल बोर्ड देना होगा। एक या दो विषयों में फेल होने वाले छात्र कंपार्टमेंटल कोटि में शामिल हो सकते हैं, इनकी प्रायोगिक परीक्षा नहीं ली जाएगी। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे एक गुड न्यूज बताया है bihar board ने कि जी जो भी स्टूडेंट अगर आपको एक सब्जेक्ट अथवा दो सब्जेक्ट में क्रॉस लगा था तो उन्हें प्रैक्टिकल का एग्जाम नहीं देना होगा। लेकिन दोस्तों आप सभी को बता दें कि जो bihar board की तरफ से जो अपना पैटर्न चेंज हुआ है, सिलेबस चेंज किया गया है, आपको सेंटअप टेस्ट पास करना जरूरी है, तभी जाकर के आप 2021 का फाइनल बोर्ड में शामिल हो सकेंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। Thank you दोस्तों।